दोस्तों जब भी, भी आप अपने डेस्कटॉप पीसी या फिर लैपटॉप को ऑन करते हैं जिसके अंदर विंडो टेन होम या प्रो है, तो वहां पे दोस्तों आपको इस तरह की नोटिफिकेशन जरूर देखने को मिलेगी जिसमें लिखा हुआ है यहाँ पे it is time to upgrade your P C before end of support. तो यहाँ पे दोस्तों इसमें आपको देखने को मिलेगा चौदह अक्टूबर दो हज़ार पच्चीस के बाद आपको यहाँ पे टेक्निकल सपोर्ट और सिक्योरिटी अपडेट मिलना विंडो टेन का बंद हो जाएगा। इसी करके आप विंडो इलेवन में स्विच कीजिए या उसको अपग्रेड कीजिए। यहाँ पे दोस्तों टेक्निकल सपोर्ट का तो इतना कोई खास चीज नहीं है क्योंकि वहां पे जो विंडोज है सभी जो एक्टिवेशन करके नहीं चलाते, पर यहाँ पे दोस्तों सिक्योरिटी के रिगार्डिंग सभी के लिए मायने रखता है क्योंकि वहां पे जब सिक्योरिटी नहीं रहेगी आपकी विंडो में तो वहां पे उस विंडो का क्या फायदा है। तो यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पीसी या फिर लैपटॉप में विंडो टेन होम है या फिर प्रो है तो उसको आप विंडो इलेवन होम या प्रो में कैसे अपग्रेड कर सकते हैं और यहाँ पे बिल्कुल फ्री है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपकी विंडो टेन होम या फिर प्रो है, अगर उसको हम विंडो इलेवन होम या प्रो में कन्वर्ट करेंगे क्या वहां पे वही की चल पड़ेगी? तो दोस्तों इन सभी सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो ये सब चीज जानने के लिए आप मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको छह चीजें जानना बहुत जरूरी है, सभी मैं आपको एक एक करके बताऊंगा और फिर मैं पूरा आपको पीसी में चलकर अपग्रेड करके बताऊंगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चाहे आप अपग्रेड कर रहे हैं या फिर आप वहां पे क्या करना चाहते हैं, बिल्कुल फ्रेशली इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो वहां पे सबसे पहले देख ले कि वहां पे minimum system requirement window eleven के लिए क्या है। जैसे कि दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं और यहाँ पे आपको दोस्तों देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आपको सिस्टम रिक्वायरमेंट नहीं चाहिए तो सीधा आप सिंपली क्या कर सकते हैं, पीसी हेल्थ चेक एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करके और आप सीधा देख सकते हैं कि आपका जो पीसी है विंडो इलेवन में कन्वर्ट करने के लिए या वहां पे इंस्टॉल करने के लिए बिल्कुल प्रॉपर है या नहीं है। अगर आप वहां पे नहीं इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं एप्लीकेशन का तो सिंपल क्या कीजिए कि यहाँ पे आप सब देख सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप इस लिस्ट में देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आपको दोस्तों देखने को मिलेगा प्रोसेसर कि एक गीगाहर्ट्ज़ से फास्ट होना चाहिए और उसमें दो कोर्स या उससे ऊपर होना चाहिए और कंपेटेबल जो होता है मतलब चौंसठ बिट का प्रोसेसर होना चाहिए, चार गीगाबाइट के अंदर मिनिमम रैम होना चाहिए, चौंसठ जीबी या फिर लार्जर जो डिवाइस स्पेस होती है वो होना चाहिए। पर यहाँ पे दोस्तों ये फ्रेशली इंस्टॉल के लिए है, अगर आप अपग्रेड कर रहे हैं तो उसमें चौंसठ जीबी नहीं, उसमें काफी ज्यादा होनी चाहिए, मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले तो हम मिनिमम रिक्वायरमेंट देख लेते हैं। उसके बाद दोस्तों जो अगले आप चीज देख रहे हैं यहाँ पे आपको दोस्तों देखने को मिलेगा कि इसमें सिस्टम फर्मवेयर मतलब आपके जो मदरबोर्ड के अंदर U E F I BIOS होना चाहिए, सिक्योर बोर्ड कंपेटेबल होना चाहिए और यहाँ पे आप ज्यादा इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं जैसे कि इस पे क्लिक करके टी पी एम जिसे हम ट्रस्ट प्लेटफॉर्म मॉड्यूल बोलते हैं वो वर्जन टू होना चाहिए। तो वहां पे आपको देख लेना कि ये आपके जो मदरबोर्ड में है या नहीं है और कौन सा वर्जन है। उसके बाद दोस्तों GRAPHICS CARD आपके में क्या होना चाहिए कि वहां पे अगर आपके इनबिल्ट ग्राफिक प्रोसेसर यूनिट है तो वो डायरेक्ट एक्स जो ट्वेल्व के होना चाहिए और या आप ड्राइवर दे सकते हैं उसके अंदर कौन से होनी चाहिए। डिस्प्ले आपके पास कितनी होनी चाहिए वो आपको दिखा रहा है कि यहाँ पे डिस्प्ले आपकी कितनी होनी चाहिए। अगर दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे जो को पायलट होता है और प्लस पीसी होता है, मतलब वहाँ पे ए आई से रिलेटेड कोई काम करना चाहते हैं तो उसमें भी यहाँ पे आपको जो रिक्वायरमेंट बताई है कि उसके लिए क्या क्या होनी चाहिए। जैसे आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसर क्या होना चाहिए और किस तरह का होना चाहिए और रैम कितनी होनी चाहिए और स्टोरेज कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जब विंडो आप अपग्रेड करते हैं तो उसके लिए आपके जो इंटरनेट कनेक्शन भी होना जरूरी है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले तो होगी जो रिक्वायरमेंट की बात, उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं दूसरी मेन चीज। जैसे दोस्तों मैंने बताया कि यहाँ पे disk space, disk space इसमें आपको चौसठ जी बी बताई है, पर वहां पे फ्रेशली इंस्टॉल्ड की है या उससे ऊपर की होनी चाहिए। पर यहाँ पे दोस्तों जब आप पीसी में अपग्रेड करना चाहते हैं तो कम से कम वहां पे आपकी ढाई सौ जी बी से ऊपर ही होनी चाहिए। अगर वहां पे आपके फाइल सिस्टम पहले ही काफी स्टोरेज है तो वहां पे फिर आपके नहीं इस तरह इंस्टॉल होगी, वो एरर दे देगा। तो इसी करके आपके पाँच सौ जी बी की या मान लीजिए हार्ड ड्राइव है या एस एस डी है साटा वाली या M dot two non volatile memory express है तो काफ़ी उसमें स्टोरेज होनी चाहिए। ये नहीं हो कि वो काफ़ी फुल हो और फिर वहाँ पे वो एरर दे दे, क्योंकि डाउनलोडिंग के बाद इंस्टॉलेशन होगी, विंडो और का फोटो बनेगा तो वहाँ पे वो काफ़ी स्पेस लेगा। तो ये दोस्तों आप देख लें कि वो वहाँ पे आपकी मैं कहूँ अगर जो खाली होनी चाहिए वहाँ पे वो सिक्सटी परसेंट या फिर मिनिमम से मिनिमम फोर्टी परसेंट खाली जरूर होनी चाहिए सी ड्राइव, अदरवाइज वहाँ पे वो एरर जरूर दे देगी। तो दोस्तों यहाँ पे तो होगी स्टोरेज के बारे में बात। अगर आप अपग्रेड कर रहे हैं फ्रेशली इंस्टॉल के लिए कम ही चाहिए होती है, पर अगर पहले आप उसका यूज कर रहे हैं काफी टाइम से तो वहां पे आपको काफी जो स्टोरेज स्पेस चाहिए खाली। उसके बाद दोस्तों हम तीसरी चीज की बात करते हैं। यहाँ पे अगर आपका डेस्कटॉप पीसी है तो वहां पे आपके बैकअप पावर होनी जरूरी है। ये ना हो कि वहां पे लाइट चली जाए और आप वहां पे डाउनलोडिंग कर रहे हैं, इंस्टॉल हो रहे हैं और बीच में वो बंद हो जाए एकदम से, तो वहां पे क्या होगा कि फिर आपका पीसी की जो विंडो करप्ट हो सकती है। या तो उसमें दोस्तों फिर क्या करना पड़ेगा, उसे रिपेयर करना पड़ेगा विंडो को, या फिर उसे क्या करना पड़ेगा, रिकवरी करना पड़ेगा, या फिर फ्रेशली इंस्टॉल विंडो आपको डालनी पड़ेगी फिर दोबारा से। तो दोस्तों आप ये जरूर ध्यान दें कि वहां पे आपके बैकअप जरूरी हो। ये ना हो कि आपका लैपटॉप भी वहां पे इस तरह का हो, काफी पुराना हो कि उसमें बैटरी काफी जल्दी ड्रेनेज होती हो, कि वहां पे आप जो अपग्रेड कर रहे हो और आपकी जो लाइट चली जाए और वहां पे बैटरी बैकअप भी बहुत कम है, तो उससे बाद फिर क्या होगा कि वहां पे आपका जो विंडो करप्ट हो जाएगी सेम पीसी केस में। तो इसी करके वहां पे आपका जो कनेक्शन होना चाहिए, इन्वर्टर कनेक्शन होना चाहिए, ताकि वहां पे आपका पीसी लोड ले सके और काफी टाइम तक चल सके। या फिर आप वो timing देख लीजिए जिसमें आपके वहां पे लाइट नहीं जाती हो, मतलब आपको पता होता है कि वहां पे हमारे जो हाउस में है मतलब कब ज्यादा लाइट जाती है और कब नहीं जाती, तो वो टाइम आप ज्यादातर चूज करें। तो इस तरह दोस्तों आप power backup रखें, या फिर मान लीजिए कि आप लाइटिंग देख ले कि आपके वहां पे लाइट ना जाए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फोर्थ जो मैं बात करना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपके वहां पे लाइटनिंग यानी कि जाती रहती है और आपको लगता है कि वहां पे आपके करप्ट भी हो सकती है विंडो, या फिर कहीं कि आपका पीसी बंद भी हो सकता है या लैपटॉप बंद भी हो सकता है, बैटरी बैकअप यानी कि कम है, तो आप दोस्तों सिंपल क्या कीजिए, जो आपका पुराना जो मेन सामान पड़ा है सी ड्राइव के अंदर, जैसे मान लीजिए डेस्कटॉप पे पड़ा हुआ है या फिर आपके जो यूजर जो प्रोफाइल में पड़ा हुआ है सामान, तो उसका क्या कर लें आप बैकअप कर लें, मतलब किसी और ड्राइव में सेव कर ले, पेन ड्राइव में सेव कर ले, जो आपको जरूरी हो। यहाँ पे ये ना हो कि आपकी विंडो वहां पे करप्ट हो जाए और रिपेयर भी ना हो या फिर रिकवरी भी ना हो और आपको फ्रेशली इंस्टॉल डालनी पड़े, तो वहां पे आपका सामान वो फिर खराब हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों इसमें दो केस होते हैं। अगर मान लीजिए वहां पे आपकी स्टोरेज कैपेसिटी कम है तो वहां पे आपको फ्रेशली डालनी पड़ेगी। अगर आपके स्टोरेज स्पेस बहुत ज्यादा सी ड्राइव के अंदर, तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं कि वहां पे जब विंडो दोबारा डालेंगे तो आपके जो विंडो ओल्ड फोल्डर बन जाएगा, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि वहां पे आपका जो डाटा है, मतलब आपका जो यूजर प्रोफाइल होगी, जैसे विंडो ओल्ड्स के अंदर, तो वहां से उससे में कॉपी कर सकते हैं या पहले से बैकअप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं फिफ्थ फैक्टर के बारे में। यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों आपको ये नहीं करना कि जब आपकी विंडोज अपग्रेड हो रही हो और वहां पे कुछ हलचल ना हो रही हो, या फिर वो मान लीजिए कि वो जीरो परसेंट पे है या इंस्टॉलेशन यानी कि हो रही है या कुछ भी हो रहा है और वहां पे आप उसे फोर्सफुली जो रिस्टार्ट करें या शट डाउन करें, तो वहां पे ऐसा नहीं करना आपको। मैं आपको प्रॉपर दिखाऊंगा पीसी में चल करके आपको क्या क्या नहीं करना है और कब करना है। जब आपको प्रॉपर जो लिखा जाएगा ये शो होगा तब भी आपको चीज करनी है, उससे अलावा आपको फोर्सफुली कोई चीज नहीं करनी है, तो ये आपको जान लेना है। उसके बाद दोस्तों हम लास्ट में अब बात करते हैं कि जरूरी जो चीज है, सिक्स जो चीज है वो ये है कि यहाँ पे ये टाइम काफी लेता है। यहाँ पे आपका ये मैटर करता है कि इंटरनेट कनेक्शन कैसा है और सिस्टम आपका कैसा है अपग्रेड करने में। तो वहां पे ये जो इंटरनेट स्पीड आपकी कितनी मायने रखती है कि वो डाउनलोड पैकेज करेगा, फिर इंस्टॉलेशन करेगा और फिर जब वो रिस्टार्ट होने के बाद फिर दोबारा वहां पे अपग्रेड करेगा, तो वहां पे इसमें काफी टाइम लगता है। मतलब आप ये ले लीजिए कि बड़े से बड़े सिस्टम के में भी यहाँ पे पैंतालीस या इंटरनेट कनेक्शन भी आपका बढ़िया है, पैंतालीस मिनट से लेके आपको डेढ़ घंटा भी लग सकता है। ये डिपेंड करता है सारा कुछ आपके इंटरनेट और सिस्टम कैसा है, उससे ऊपर भी लग सकता है। पर इसमें आपको धीरज रखना है, ये ना हो कि आप वहां पे जल्दबाजी में कहें कि इतना टाइम लग रहा है, ये हो रहा है, तो आप वहां पे फोर्सफुली रिस्टार्ट कर दें या शट डाउन करें या कुछ और वहां पे कर दें, तो ये आपको नहीं करना। बड़े आराम से ये आपको जो सब कुछ करना है और ये काफी टाइम लेता है। तो दोस्तों अब हम पीसी पे चलते हैं और अब मैं आपको बताता हूँ कि आप विंडो टेन से जो विंडो इलेवन में कैसे जो अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जैसे मेरी विंडो टेन जो है प्रो है, इसको मैं विंडो इलेवन प्रो में करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों हम पीसी पे चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं Windows eleven वर्जन बाईस एच टू है, is ready and it is free. आप यहाँ पे कर सकते हैं डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर आप विंडो टेन के साथ आ सकते हैं। पर यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आती है जिसमें आपको यहाँ पे सिक्योरिटी और जो टेक्निकल सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे विंडो इलेवन अभी फ्री है। यहाँ पे दोस्तों सिर्फ ये उनके लिए है जिनके पास पहले ही विंडो एक्टिवेट हुई है, मतलब उसके लिए बेटर है, या फिर आपके पास ट्रायल विंडो है तो उसमें भी आप अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं क्या करूंगा कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ रीट रेडी, तो मैं डाउन एंड इंस्टॉल करूंगा। सबसे पहले तो मैं एक बार रीट रेडी करके देख लेता हूँ और यहाँ पे अपडेट्स के लिए आ रहा है चेक फॉर अपडेट्स। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे जो डाउनलोडिंग जो काफ़ी जो शुरू हो चुके हैं, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, और यहाँ पे इंस्टॉलिंग भी हो चुकी है, जो मतलब यानी कि जो जरूरत की चीज़ें हैं। और ये विंडो टेन में ही हो रही है। अगर दोस्तों मुझे विंडो इलेवन ही टोटली चेंज करनी है ताकि मेरे सिक्योरिटी भी बनी रही और यहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो, तो दोस्तों यहाँ पे मैं दोस्तों क्या करूँगा कि इसमें यहाँ पे मैं डाउनलोड एंड इंस्टॉल करूँगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं एक्सेप्ट एंड इंस्टॉल कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे करूँगा। और उससे बाद दोस्तों यहाँ पे मेरी विंडोज़ यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे लिखा आया हुआ है और यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि Windows eleven वर्जन बाईस एच टू डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। जैसे दो परसेंट हो चुकी है, अब तीन परसेंट हो चुकी है। इसे दोस्तों मैं यहाँ पे डाउनलोडिंग होने देता हूँ और डाउनलोडिंग होने के बाद यहाँ पे दोस्तों मैं फिर इसे जो इंस्टॉल करूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों सभी के सभी ये डाउनलोडिंग हो चुकी है। जो भी मेरे यहाँ पे मेरे सॉफ्टवेयर है और ये डॉट नेट है, ये डाउनलोडिंग हो रहा है और जो डाउनलोडिंग हो चुकी है इंस्टॉल। तो यहाँ पे सब होने के बाद ही मेरे ख्याल से ये जो डाउनलोड होना शुरू होगा, तो हम देख लेते हैं एक बार, क्योंकि पहले मेरे जो एट परसेंट तक होने के बाद बंद हो चुका था ये। और अगर दोस्तों यहाँ पे मैंने इस तरीके से बताया आपको, और शायद जिस जगह पे वो नोटिफिकेशन आई थी अगर मैं वहीं पे जो इंस्टॉल करता तो शायद सीधा ही वो डाउनलोड और इंस्टॉल हो जाता, मतलब अच्छे तरीके से। पर वो अलग मेथड है, ये अलग मेथड है। मैं यहाँ पे ये दूसरा मेथड ट्राई कर रहा हूँ विंडोज़ अपडेट वाला। अगर आपके नोटिफिकेशन नहीं आ रहा तो आप इस तरह चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग हंड्रेड परसेंट आ चुका है और जो और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बाकी जो एक पेंडिंग इंस्टॉलेशन है और एक इंस्टॉलेशन जीरो परसेंट पे है। तो इससे बाद जब ये हंड्रेड परसेंट इंस्टॉल हो जाएगा तो उसके बाद हमारा पीसी रीस्टार्ट करना पड़ेगा हमें। तो सबसे पहले ये कंप्लीट होने देते हैं, उससे बाद देते हैं हमें क्या नोटिफिकेशन आती है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मेरे इंस्टॉलेशन होने शुरू हो चुकी है। जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे विंडो इलेवन हो रही है। यहाँ पे इसने जो इंस्टॉल होने के बाद रिस्टार्ट का ऑप्शन दे दिया है, पर यहाँ पे जब तक ये मेरी पूरी इंस्टॉलेशन नहीं होती तब तक मैं यहाँ पे रिस्टार्ट नहीं, नहीं कर सकता, नहीं तो यहाँ पे विंडो करप्ट हो जाएगी। यहाँ पे दोस्तों ध्यान रखिए कि आपको बीच में छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पे दोस्तों आप बाकी जो है मतलब अपनी तरफ से फोर्सफुली रीस्टार्ट या शटडाउन ना करें पीसी को जब ये प्रोसेस चल रही हो। यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं कि मेरे इंस्टॉलिंग हंड्रेड परसेंट आ चुका है अब, पर यहाँ पे प्रॉपर ये नहीं लिखा हुआ कि जैसे पेंडिंग रीस्टार्ट ये आना चाहिए। तो अभी हम थोड़ा और इंतजार करते हैं, फिर देखते हैं। यहाँ पे पेंडिंग रीस्टार्ट का मतलब ये है जैसे कि यहाँ पे दे रखा है पेंडिंग रीस्टार्ट, यहाँ पे पेंडिंग रीस्टार्ट आना चाहिए फुल इंस्टॉलेशन होने के बाद, तब भी हम रीस्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मेरा पेंडिंग रीस्टार्ट आ चुका है। Update is ready to install, we need to help decide when to restart so we can finish up. तो यहाँ पे दोस्तों आप दोनों जगह देख सकते हैं कोई भी चीज़ आपके यहाँ पे पेंडिंग रीस्टार्ट आ रहा है। मेनली हमारे जो विंडो इलेवन का था पेंडिंग का आना चाहिए था रीस्टार्ट, मेक श्योर आपका ये आए तब भी आपको रीस्टार्ट करना है। तो दोस्तों अब हम सिस्टम को अपने रीस्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं अपडेट्स are under way लिखा हुआ है और सीधा ही यहाँ पे अब हंड्रेड परसेंट आ चुका है और यहाँ पे लिखा हुआ है please keep your computer on. तो दोस्तों अब रिस्टार्टिंग हो रहा है। अब दोस्तों हम यहाँ पे देखते हैं रिस्टार्टिंग होने के बाद विंडो इलेवन आती है या और रिस्टार्ट मांगता है।
तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं working on update zero percent है, please keep your computer on. और यहाँ पे लिखा हुआ है your computer may restart a few times. जैसे कि दोस्तों आप देखते हैं कि विंडो टेन आप नॉर्मल डालते हैं तब भी यहाँ पे कई बार रिस्टार्ट होता रहता है, और यहाँ पे हम विंडो इलेवन जब डालते हैं मतलब अपडेट कर रहे हैं तब भी यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हंड्रेड परसेंट होने के बाद जो पीसी मेरा कंप्लीट रिस्टार्ट हो चुका है। और आप दोस्तों यहाँ पे जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे विंडो इलेवन जो है अपडेट हो चुकी है। तो यहाँ पे दोस्तों अब हम क्या करते हैं कि एक बार हम अपनी विंडोज़ को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिस्टम इंफॉर्मेशन हम देख लेते हैं और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट विंडो इलेवन प्रो है। यहाँ पे आप ये सब कुछ चीज़ें देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एक्टिवेशन का सर्च मारा, तो यहाँ पे जाके दोस्तों जैसे मैं देखता हूँ कि मेरी विंडो एक्टिवेटेड है या नहीं है, क्योंकि पहले से मेरी एक्टिवेटेड थी, तो अब मैं यहाँ पे देख लेता हूँ एक बार। तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मेरी विंडो टेन प्रो थी और यहाँ पे विंडो इलेवन प्रो में जो कन्वर्टेड हो चुकी है और यहाँ पे एक्टिवेटेड लिखा हुआ है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरी window is activated with digital license link to your Microsoft account. तो यहाँ पे दोस्तों आप जैसे देख सकते हैं इसमें आपको कोई भी पेएबल नहीं करना है। जैसे विंडो आपकी टेन प्रो या टेन होम पहले से ही एक्टिवेटेड है और वो आपको कहता है कि विंडो इलेवन होम या प्रो में कन्वर्टेड कीजिए, अपडेट कीजिए, तो उसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है क्योंकि वहाँ पे आपकी पहले से ही एक्टिवेटेड की है। तो इस करके तो यहाँ पे आप इस तरह जो अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बात बताना चाहता हूँ कि आपने दोस्तों देखा होगा जैसे हमारी सी ड्राइव है जो पहले काफी खाली थी और पर जब यहाँ पे विंडो इंस्टॉलेशन की तो वो काफी भर गई है। यहाँ पे दोस्तों इस करके भर गया। अगर आप सी जो फाइल में जाएंगे मतलब सी ड्राइव में जाएंगे और वहां पे आपको दोस्तों देखने को मिलेगा वहां पे विंडोज डॉट ओल्ड करके यहाँ पे एक जो फोल्डर बनना जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे इसमें आपके कुछ यूजर प्रोफाइल में यहाँ पे कुछ जो डाटा पड़ा हुआ है, ये जब मैं बात कर रहा हूँ जब आप अपग्रेड कर रहे हैं, अगर फ्रेशली इंस्टॉल कर रहे हैं तो ये चीज आपको नहीं देखने को मिलेगी अगर आपने ड्राइव बिल्कुल फॉर्मेट मारी है। अगर आपने बिना फॉर्मेट मारे विंडो इंस्टॉलेशन किया है तब भी, भी आपको विंडो ओल्ड फोल्डर नजर आएगा। तो इसको सिंपली क्या कीजिए कि आप इसको सेफ्टी के पर्पस के तौर पर मतलब कहीं और रख सकते हैं, किसी और ड्राइव में, मतलब आपके जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है, किसी जो आपके पीसी में ही जो हार्ड डिस्क ड्राइव लगी है मतलब वहां पे रख सकते हैं। नहीं तो आपको इसकी जरूरत नहीं है कि आपको लग रहा है पीसी प्रॉपर तरीके से चल रहा है, आप कुछ यानी कि मतलब दिनों बाद इसको विंडो ओल्ड फोल्डर को आप डिलीट मार सकते हैं ताकि वहां पे आपकी जो सी ड्राइव है खाली जाए। तो अगर आप दोस्तों देखेंगे यहाँ पे इसमें काफी जो स्पेस ही ली होती है। अगर दोस्तों आपको सिंपल यहाँ पे विंडो ओल्ड फोल्डर नहीं डिलीट मारना तो सिंपल आप दोस्तों क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डिस्क क्लीन अप खोल सकते हैं। जैसे स्टार्ट में जाएंगे और यहाँ पे डिस्क क्लीन अप खोलने के बाद आपको क्या करना है कि वहां पे क्लीन अप सिस्टम फाइल्स खोलना है और यहाँ पे आप दोस्तों देखने को मिलेगा कि इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी विंडो डॉट ओल्ड करके फोल्डर देखने को मिलेगा और उसमें आप जो फाइलें सेलेक्ट करेंगे मतलब जो एक्स्ट्रा जो फाइल होंगी, टेम्परेरी फाइल्स होंगी, तो वो आप सभी सेलेक्ट करके वहां पर डिलीट मार सकते हैं। तो आपके वहां पे सी ड्राइव भी पहले से काफी ज्यादा खाली हो जाएगी। तो ये दोस्तों आपको लास्ट स्टेप करना है जब आपकी विंडो जो अपग्रेड करने के बाद, जैसे मैंने किया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप कैसे कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे क्या किया है, मैंने डिलीट मारने की जगह पे वहां पे क्या किया है कि इसको दूसरी जो ड्राइव में यहाँ पे जो पेस्ट कर दिया है, मतलब ताकि मुझे श्योरिटी हो कि यहाँ पे कोई गड़बड़ तो नहीं हुई है, कि यहाँ पे मेरी प्रॉपर तरीके से अपग्रेड हुई है कि नहीं है। अगर मुझे रिकवरी करना हुआ या कुछ करना हुआ, कुछ फाइल्स लेनी हुई, तो यहाँ पे मैं इसमें से जो फाइल्स उठा लूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों इसी करके मैंने अभी ये फिलहाल है जो दूसरी ड्राइव में रखी है। अगर दोस्तों आपके वहाँ पे इतनी स्पेस नहीं है या आपके पास ड्राइव नहीं है जिसमें आप रख सकते हैं तो इसको डिलीट भी मार सकते हैं। पर यहाँ पे दोस्तों ये दो तीन दिन बाद कीजिए, आप उसी टाइम मत कीजिए। तो दोस्तों इस कमाल की इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहे, इसके लिए धन्यवाद। तो दोस्तों अगले वीडियो में आपको फिर मिलता हूँ अपना साथ, तब तक नई चीज सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।